हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों अब आप पा सकते हैं ज्योतिष से जुड़े हुए हर तरह के उपाय, हर तरह की जानकारियां मेरे द्वारा Khabri App के थ्रू। अगर आप मुझे Khabri App पर फॉलो करना चाहते हैं, Khabri App को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो उसके लिए एक लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। उस लिंक के ऊपर क्लिक कीजिए और मुझे Khabri App पर फॉलो जरूर कीजिए। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक कंप्लीट स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो फिंगर्स की थिकनेस यहाँ पर काफी अच्छी है। आप देख सकते हैं बेस फैलेंजेस को काफी थिक नजर आ रहे हैं जो अच्छी एनर्जी और स्टैमिना इंडिकेट करते हैं। उसके साथ साथ कुछ सीधी खड़ी रेखाएं इनकी फिंगर्स के ऊपर मौजूद हैं। इस तरह की रेखाओं का होना दर्शाता है कि नेटिव एक मिलनसार स्वभाव का रहेगा, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से पेश आने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। जितनी ज्यादा खड़ी रेखाएं फिंगर्स के सभी फैलेंजेस के ऊपर मौजूद हों उतना ज्यादा शुभ इनको माना जाता है। अब बात करते हैं फिंगर्स की लंबाई की। आप देख सकते हैं यहां पर यह जो इनकी सूर्य फिंगर है काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है। सूर्य फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिव एंड आर्टिस्टिक क्वालिटीज रहेंगी। ऐसे नेटिव का एक अच्छा सोशल सर्कल होगा, काफी अच्छी पहचान सोसाइटी में होगी जब सूर्य फिंगर स्ट्रांग हो। और ऐसे व्यक्ति जिनकी सूर्य फिंगर लंबी होती है, एडवेंचरस नेचर के होते हैं, रिस्क टेकर होते हैं, लाइफ में डिसीजंस लेते समय रिस्क लेने की टेंडेंसी इनकी रहती है और कई बार तो अपने धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क ले बैठते हैं और अपने पैसों को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर बैठते हैं जहां पर लॉस के चांसेस भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसे जगहों पर भी अपने धन को ऐसे व्यक्ति लगा सकते हैं। बात करते हैं शनि फिंगर की। बिल्कुल स्ट्रेट शनि फिंगर इंडिकेट करती है एक मेहनती एंड हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन को फॉलो करने वाले होते हैं जिनकी शनि फिंगर स्ट्रांग हो, अच्छी लेंथ में हो, थिकनेस में हो। ऐसे व्यक्ति रूटीन फॉलो करते हैं, मेहनत करते हैं और लाइफ में अपनी इसी क्वालिटी की वजह से काफी अच्छी प्रोग्रेस भी पा लेते हैं। अब बात करते हैं इनकी गुरु फिंगर की। गुरु फिंगर थिकनेस में सबसे ज्यादा है, काफी स्ट्रांग फिंगर है। बेशक यहाँ पर बृहस्पति फिंगर की जो लंबाई है वो थोड़ी कम नजर आ रही है अगर हम सूर्य फिंगर के मुकाबले चेक करें, लेकिन यह फिंगर स्ट्रांग है जिसकी वजह से काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। ऐसे नेटिव को फैमिली का सुख अच्छा मिलता है जिनका, जिनकी बृहस्पति फिंगर स्ट्रांग हो। उसके साथ साथ नॉलेजेबल पर्सनैलिटी रहती है अगर बृहस्पति फिंगर अच्छी लेंथ में और स्ट्रांग हो। आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी सबसे छोटी उंगली जिसको मरकरी फिंगर हम कहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ी सी लो सेट होती हुई। और साइज की अगर बात करें तो सूर्य फिंगर का जो टॉप फैलेंज है उससे थोड़ा नीचे रहती हुई, लेकिन इंडिपेंडेंटली देखा जाए तो बिल्कुल स्ट्रेट फिंगर है। काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की होती है जिनकी मरकरी फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो और हल्का सा गैप शो कर रही हो सूर्य फिंगर के साथ। उसके साथ साथ यह फिंगर अगर अच्छी लेंथ में हो तो कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर रहते हैं। तो यहाँ पर मीडियम लेवल के कम्युनिकेशन स्किल्स मैं देख पा रहा हूं। थोड़ी सी शाई नेचर इनकी रहने की संभावना रहेगी क्योंकि यह फिंगर बहुत ज्यादा लंबाई में नजर नहीं आ रही। फिंगर्स के बीच में आपस में बहुत ज्यादा गैप्स नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक क्लियरली सटी हुई फिंगर्स नजर आएंगी। हल्का गैप यहाँ पर इन फिंगर्स में बन रहा है जो इंडिपेंडेंट नेचर देता है। लेकिन अगर फिंगर्स बाकी की फिंगर्स में गैप्स ना हो तो यह एक अच्छा चिन्ह माना जाता है और ऐसे नेटिव धन की अहमियत को समझते हैं और धन को किस तरह से अकुमुलेट करना है, किस तरह से कमाना है, किस तरह से अपने पास रोक कर रखना है, इस चीज की काफी अच्छी समझ इन लोगों के पास होती है जिनकी फिंगर्स में ज्यादा गैप्स ना हो, बहुत ज्यादा खर्चीला स्वभाव नहीं होता, जिस वजह से धन के लिए इसको एक अच्छा योग माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को और इनकी सभी रेखाओं को। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बन रही है जिसमें आप देख सकते हैं इनके सूर्य और शनि, यह दोनों माउंट्स तो काफी हाई सेट हैं। मरकरी माउंट यहाँ पर काफी लो सेट होता नजर आ रहा है और जो इनका बृहस्पति माउंट है यह मीडियम है। अगर हम मरकरी माउंट की बात करें तो मरकरी माउंट का लो सेट होना ज्यादा अच्छा नहीं माना जाता। थोड़ी सी हेजिटेशन वाली नेचर व्यक्ति की रहती है, शाई टाइप की नेचर रहती है, बहुत ज्यादा खुलकर सामने आने वाली पर्सनैलिटी व्यक्ति की नहीं बन पाती अगर मरकरी माउंट लो सेट हो। लेकिन मरकरी माउंट के ऊपर खड़ी रेखाओं का मौजूद होना काफी अच्छा माना जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर दो खड़ी रेखाएं और इवन एक रेखा यहाँ पर नजर आ रही है। इस तरह की रेखाएं इस माउंट को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती हैं और यहाँ पर एक मरकरी रेखा भी मौजूद है जो इस साइज की है, लंबी रेखा नहीं है। अगर बहुत लंबी रेखा अगर किसी व्यक्ति के हाथ में यहां से इस तरह से लंबी रेखा मौजूद हो मरकरी माउंट की तरफ चलने वाली, तो ऐसे व्यक्ति बहुत कुशल व्यापारी हो सकते हैं, काफी अच्छे बिजनेसमैन हो सकते हैं। लेकिन यहां पर यह रेखा शॉर्ट है और इस साइज की है तो बिजनेस की जो क्रिएटिविटी है वो इनके भीतर रहेगी, बिजनेस एक्यूमेन इनका अच्छा रहेगा। और यहां पर खड़ी रेखाएं नेटिव को अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स दे देती हैं। बेशक यह माउंट लो सेट ही क्यों ना हो, अगर यहां पर खड़ी रेखाएं हैं और माउंट उभरा हुआ है तो सभी कमियां दूर हो जाती हैं और ऐसा व्यक्ति काफी अच्छा, काफी अच्छे से कम्युनिकेट कर पाता है। और यहाँ पर खड़ी रेखाओं का होना नेटिव को सिंपैथेटिक नेचर भी देता है, यानी कि दूसरों की मदद करने वाली नेचर, अपने शब्दों से, कर्मों से, अपनी बातों से, अपनी सलाह से दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की कैपेबिलिटी ऐसे व्यक्ति के भीतर आ जाती है जब इस तरह की खड़ी रेखाएँ इस माउंट के ऊपर मौजूद हों। इस माउंट के ऊपर यहाँ पर तीन रेखाएँ नजर आ रही हैं। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी पाँच से छह रेखाएँ हों या सात रेखाएँ खड़ी हों तो बहुत अच्छा माना जाता है। इस तरह की फॉर्मेशन को तो मेडिकल स्टिग्माटा का नाम दिया जाता है। तो यहाँ पर तीन रेखाएँ हैं जिसका अच्छा प्रभाव इनकी लाइफ में रहने वाला है। चलिए आगे चेक करते हैं इनके सूर्य माउंट को। सूर्य माउंट के ऊपर आपको एक इस तरह की हल्की आड़ी रेखा नजर आ रही होगी और इसका एक हल्का सा कट यहाँ पर भी। इस तरह का जो चिन्ह रहता है यह पार्शियल गर्डल ऑफ वीनस कहलाता है। आपको कंप्लीट गर्डल ऑफ वीनस यहाँ पर बनाकर दिखाना चाहूँगा। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में इस तरह सा एक अर्ध चंद्रमा बन जाए जो एक सिरे से शुरू होकर दूसरे सिरे शनि और बृहस्पति फिंगर के बिल्कुल बीच तक पहुँच जाए, इसको गर्डल ऑफ वीनस कहा जाता है। इस गर्डल ऑफ वीनस का कंप्लीट बनना बहुत ही लाभकारी होता है, बहुत ही बेनिफिक होता है। लेकिन अगर यह कंप्लीट बने तभी व्यक्ति को अच्छे फल दे पाता है। अगर यह अधूरा हो, जैसा हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, अ, कुछ हल्की सी ब्रांच इस एरिया में और एक हल्का सा कट इस एरिया में यहाँ पर बनता हुआ, इस तरह का अधूरा गर्डल ऑफ वीनस नेटिव को मूडी बनाता है, इमोशनल बनाता है। ऐसे व्यक्ति को मूड स्विंग्स की दिक्कत भी हो सकती है, जैसे अचानक से ऐसे नेटिव का मूड अच्छा हो जाता है, अचानक से मूड ऑफ हो जाता है, इस तरह की दिक्कतें भी व्यक्ति को आ सकती हैं। ओवरऑल इनका जो सूर्य माउंट है यहाँ पर एवरेज नजर आ रहा है, बहुत ज्यादा दबा हुआ भी नहीं है, बहुत ज्यादा उठा हुआ नहीं है। सूर्य माउंट की स्थिति अच्छी है, एक अच्छा सोशल सर्कल इनका रहेगा, लेकिन बहुत लंबी सूर्य रेखा यहाँ पर मौजूद नहीं है। सूर्य रेखा कुछ इस तरह से एक रेखा होती है जो नीचे से चलकर सूर्य माउंट तक पहुँचती है। जिस तरह से भाग्य रेखा होती है उसी तरह से सूर्य रेखा होती है। जो रेखा नीचे से चलकर सूर्य माउंट तक पहुँचे इसे हम सूर्य रेखा कहते हैं। और अगर किसी व्यक्ति के हाथ में इस तरह की एक लंबी रेखा शनि माउंट तक पहुँच जाए, इसको भाग्य रेखा कहा जाता है। तो अगर इस तरह की रेखाएँ हाथ में मौजूद होती हैं तभी व्यक्ति को इनके लाभ मिल पाते हैं। सूर्य रेखा अगर ऐसी लंबी किसी व्यक्ति के हाथ में हो तो ऐसा व्यक्ति बहुत फेमस हो जाता है, नेम एंड फेम बहुत अच्छा मिलता है। तो यहाँ पर सूर्य रेखा का अभाव है, तो एक एवरेज लेवल का नेम एंड फेम रहेगा, लेकिन एक अच्छा सोशल सर्कल इनका सोसाइटी में बन जाएगा। अब बात करते हैं शनि की। शनि माउंट का जो एरिया है हल्का सा अंदर की तरफ दबता हुआ, शनि माउंट अगर उठा हुआ हो, एक अच्छी शनि रेखा हाथ में मौजूद हो, तो नेटिव को ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, लाइफ में बहुत कुछ भाग्य के भरोसे मिल जाता है। लेकिन इसके विपरीत जब यह माउंट हल्का सा दब रहा हो, शनि रेखा कंप्लीट ना हो, तो नेटिव को अपनी मेहनत के बलबूते पर सब चीजें हासिल करनी पड़ती हैं, काफी स्ट्रगल लाइफ में आ जाती है। और यही चीज यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ। आप देख सकते हैं इनकी शनि रेखा है, यहाँ तक पहुँचती हुई। फिर आगे बीच में कुछ एरिया में यहाँ पर ये शनि रेखा नहीं है, फिर से आगे से यह शनि रेखा इस तरह से बढ़ रही है, जो एक वीक शनि रेखा की निशानी है। अगर शनि रेखा बीच में से गैप शो कर रही है जैसे यहाँ पर, तो थर्टीज की एज में यानी तीस का जो दशक रहेगा इनकी उम्र का, उसमें स्ट्रगल रहेगी। छत्तीस की एज के बाद प्रोग्रेस मिलनी शुरू होगी। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ से जो माइंड लाइन है दोबारा से इनकी शनि रेखा आगे स्ट्रेंथ गेन कर रही है और आगे बढ़ रही है। तो यह दर्शा रही है कि 36 वर्ष के आसपास की आयु से इन्हें दोबारा से लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस मिलनी शुरू हो जाएगी। और लेटर एज में भी एक हल्की सी रेखा नजर आ रही है जो इंडिकेट करती है कि ओल्ड एज में भी इनकम का जो सोर्स है वो बना रहेगा। अब बात करते हैं इनके बृहस्पति माउंट की। आप देख सकते हैं बृहस्पति माउंट उभरा हुआ है, बृहस्पति माउंट अच्छी तरह से उभरा हुआ हो और इसके ऊपर कोई भी बेनिफिक चिन्ह मौजूद हो, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं एक रेखा ऊपर की तरफ बढ़ रही है। इस तरह की रेखा को बहुत ही अच्छा माना जाता है, यह तरक्की की रेखा कहलाती है। बृहस्पति माउंट पर ऐसी रेखा हो, इसे प्रोग्रेस लाइन भी इंग्लिश में कहा जाता है। और अगर ऐसी रेखा मौजूद हो तो ऐसे नेटिव अपनी मेहनत के बलबूते पर काफी अच्छी प्रोग्रेस पा लेते हैं। और बृहस्पति माउंट अगर स्ट्रांग होता है तो काफी हद तक ऐसे व्यक्ति की जो प्रोग्रेस है वो श्योर रहती है। बेशक लाइफ में अप्स एंड डाउन्स और स्ट्रगल तो रहेंगे, लेकिन काफी अच्छी तरक्की यह अपनी लाइफ में देख पाएँगे। बात करते हैं इनकी हार्ट लाइन की। काफी अच्छी हार्ट लाइन है, डीप कट हार्ट लाइन है और यहाँ तक पहुँचती हुई हल्का सा कर्व, एक प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी, लेकिन थोड़ी इमोशनल नेचर, क्योंकि यहाँ पर जो हल्की रेखाएँ आपको नजर आ रही हैं इनकी वजह से थोड़ी इमोशनल नेचर, लेकिन कोई भी मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर इनकी हार्ट लाइन के जरिए नजर नहीं आ रही। और अगर देखा जाए इनकी लाइन ऑफ माइंड को, माइंड की लाइन थोड़ी सी वेवी होती हुई कुछ इस तरह से, लेकिन एक अच्छी लंबाई में। माइंड लाइन का अच्छी लंबाई में होना दर्शाता है कि ऐसे नेटिव का जो माइंड है शार्प रहता है, मेमोरी काफी अच्छी होती है और अपनी प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी तब होती है जब ये रेखा बिल्कुल स्ट्रेट हो, यहाँ पर झुकी हुई रेखा ना हो। झुकी हुई रेखा से मेरा जो मीनिंग है, अगर किसी व्यक्ति के हाथ में इस तरह से रेखा चलते चलते नीचे की तरफ झुक जाए इस तरह से, तब ऐसे व्यक्ति ओवर इमेजिनेटिव टाइप के होते हैं। यहाँ पर बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है, बहुत अच्छी रेखा है इनके हाथ में। थोड़ा सा चेंजेस लाइफ में रहेंगे मिडिल एज से, थोड़ा सा झुकाव नीचे की तरफ है, लेकिन काफी अच्छी मेमोरी इनकी रहने वाली है। चलिए आगे चेक करते हैं इनकी लाइफ लाइन को। आप देख सकते हैं लाइफ लाइन काफी अच्छी नजर आ रही है यहाँ पर, इस एरिया तक लाइफ लाइन पहुँचती हुई, और लाइफ लाइन के बिल्कुल नीचे एक फिश का सिंबल बनता हुआ इस तरह का चिन्ह आप देख सकते हैं काफी क्लियर यहाँ पर इनकी हथेली पर बनता हुआ, जिसे हम बहुत ही लकी मानते हैं। इस तरह का चिन्ह अगर किसी व्यक्ति के हाथ में लाइफ लाइन के नीचे केतु माउंट के ऊपर बने तो यह बहुत ही प्रभावशाली चिन्ह होता है। इस तरह का फिश का सिंबल इंडिकेट करता है कि ऐसे नेटिव की लाइफ में इनहेरिटेड प्रॉपर्टी इन्हें मिलने की संभावनाएं काफी ज्यादा रहेंगी। ऐसा चिन्ह दर्शाता है कि सडन वेल्थ गेन्स लाइफ में हो सकते हैं, अचानक धन लाभ, इंश्योरेंस का पैसा या फॉरेन से पैसा कमाने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं जब यह फिश का चिन्ह हाथ में मौजूद हो। ऐसे व्यक्ति विदेश यात्राएं कर सकते हैं, विदेश से धन कमा सकते हैं और यह चिन्ह काफी बेनिफिक माना जाता है हथेली के ऊपर बनना। और अगर हम बात करें लाइफ लाइन की लंबाई की, तो लाइफ लाइन यहाँ पर 75 के आसपास की एज को इंडिकेट कर रही है। उसके बाद यह रेखा बाहर की तरफ होकर चलती हुई, जो कुछ दिक्कतें यहाँ पर सेवेंटीज के आसपास की एज में हेल्थ रिलेटेड इंडिकेट कर रही है, लेकिन एज लंबी रह सकती है क्योंकि यह रेखा यहाँ पर बिल्कुल रुक नहीं रही है, आगे बढ़ रही है, बाहर की तरफ निकल के आगे बढ़ रही है। तो 85 के आसपास की एज रहने की संभावना, लेकिन 75 के आसपास की एज में थोड़ी सी हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स का इन्हें सामना करना पड़ सकता है। अब बात करते हैं इनके शुक्र माउंट की। उभरा हुआ वीनस माउंट थोड़ी कामुकता व्यक्ति को अधिक देता है और ऐसे व्यक्ति खर्चीले स्वभाव के हो सकते हैं, लेकिन अगर फिंगर्स आपस में जुड़ी हुई हैं तो धन की अहमियत को भी समझते हैं और खर्चा भी करते हैं। लग्जरी चीजों के ऊपर खर्चे ऐसे व्यक्ति के अधिक हो सकते हैं। इस माउंट के ऊपर इस तरह की रेखाओं का होना ज्यादा अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं जितनी ज्यादा हों उतनी ज्यादा वरीज भी फैमिली की तरफ से मिलने की संभावना रहती है। अगर चंद्र माउंट की बात करें तो काफी क्लियर मून माउंट, काफी अच्छा मून माउंट नजर आ रहा है। कुछ हल्की सी रेखाएं यहाँ पर जो थोड़ी एंजाइटी दे सकती हैं, लेकिन ओवरऑल काफी अच्छी स्टेबिलिटी इनकी लाइफ में रहने वाली है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं। तो मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों का जवाब दे पाऊं, लेकिन फिर भी अगर कोई ना कोई सवाल रह जाए तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।